हेलो दोस्तों, Fantastic Flavour Food में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही अलग सी, बहुत ही नई सी Recipe लेकर के आई हूँ। Recipe आपको बहुत पसंद आने वाली है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने आधा कप ले लिया है बेसन और बेसन में हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे और आधा ही चम्मच यहाँ पे मैंने जीरा ऐड किया है, खड़ा जीरा है, कच्चा जीरा। और इसके बाद थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल करके इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक थिक सा बैटर तैयार करेंगे। तो पानी इकट्ठे नहीं डालना है हमें। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने रंगत के लिए हल्दी पाउडर ऐड किया है और इस कंसिस्टेंसी तक हमें इसे घोल लेना है। चलिए इसे रखते हैं साइड में। अब यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है गेहूं का आटा। आप इसे मैदे से भी बना सकते हैं या फिर मैदा और आटा मिक्स करके भी बना सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक ऐड किया है, थोड़ा सा अजवाइन ऐड करेंगे क्रश करके और इसी के साथ यहाँ पे एक छोटा चम्मच मैं घी ऐड करूँगी। आप यहाँ पे तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इसे मिला लेंगे और मिलाने के बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। देखिए डो बढ़िया सा हमारा तैयार है। इसे रखते हैं रेस्ट के लिए। चलते हैं एक चटपटी सी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैं दो लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने छोटी क्वांटिटी में बनाया है। तो यहाँ पे तीन छोटे-छोटे आलू को मैंने मैश कर लिए रफली। यहाँ पे मैंने 50 ग्राम पनीर को इस तरीके से मैश करके ऐड कर दिया है। थोड़ा सा धनिया पत्ती ऐड करेंगे, एक चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। और इसके बाद यहाँ पे मैंने आधा चम्मच चाट मसाला ऐड किया है और आधा ही चम्मच हम ऐड कर देंगे जीरा पाउडर। ये हमारी चटपटी सी फिलिंग बन करके तैयार है। इसमें हम थोड़ा सा प्याज ऐड कर देंगे। तो लीजिए, ये हमारी चटपटी सी फिलिंग, बहुत ही मज़ेदार सी फिलिंग बन करके तैयार है, बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चलते हैं हम आप अपने आटे को देख लेते हैं। तो यहाँ पे आटा भी बढ़िया से रेस्ट कर चुका है। बहुत ही झटपट, बहुत ही जल्दी बनने वाली Recipe है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आटे को हाथों से हल्का सा मसल लेंगे, इस तरीके से लोई निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं, बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं। तो हमें इसे बेल लेना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं। अब एक पैन गरम करेंगे, उसमें थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे। अब जो हमने यहाँ पे बेसन का घोल तैयार किया था उसे हम इस तरीके से डाल देंगे और थोड़ा सा इसे फैला देंगे और इसके बाद इसे सेक लेंगे। उलटते पलटते हुए हमें इसे गोल्डन होने तक सेक लेना है। बिल्कुल इस तरीके से बहुत ही झटपट से बन करके ये तैयार हो जाता है और बच्चों को तो ये बहुत पसंद आता है। अब जो रोटी हमने बनाई थी, रोटी के ऊपर ये बेसन वाला चीला रख देंगे और इसके ऊपर जो हमने स्टफिंग बना करके तैयार की थी उसे हमें इसमें रख देना है। तो स्टफिंग यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हमें रखना है। तो ये इसे अब एक तरफ से हमें इस तरीके से उठाते हुए मोड़ देना है, चारों तरफ से इस तरीके से पैक कर देना है और ये हमारा एक पॉकेट बन करके तैयार है। तो इसे अब हम बेलेंगे थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं बेलना है, हल्का सा ही थोड़ा सा सब सूखा आटा डस्ट कर लीजिए, हल्का सा हाथों से प्रेस कर लीजिए और बहुत ज़्यादा नहीं बेलना है। अगर आप ज़्यादा इसे प्रेशर से बेल देंगे, बहुत ज़्यादा इसे बेल देंगे तो ये जो है वो फट सकते हैं। तो हल्का सा ही मैंने इसे बेल लिया है। अब चलते हैं इसे सेकने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने सेम पैन लिया है, थोड़ा सा घी से ग्रीस कर देंगे। आप घी तेल कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब इस पराठे को हमें मीडियम फ्लेम पे सेक लेना है, उलटते पलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने तक। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे याद दिलाना चाहूँगी, अगर आपको मेरी Recipe अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अगर आप ये Recipe फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को लाइक और फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इस तरीके से ये बन करके तैयार है हमारा ये कोलकाता का बहुत ही फेमस veg Mughlai Paratha. बच्चों को टिफ़िन में दीजिए, सॉस के साथ दीजिए, हरी चटनी के साथ दीजिए, बहुत ही मज़ेदार बनता है ये नाश्ता और पूरी तरीके से ये फिलिंग से भरपूर होता है। ये अभी बहुत गर्म है तो मैं आपको अच्छे से दिखा भी नहीं पा रही हूँ। बहुत ही टेस्टी लगता है, आप एक बार इसे बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इस तरीके से अगर हम बच्चों को टिफ़िन में बना करके देंगे तो हमें भी ये तसल्ली हो जाएगी कि चलो बच्चों ने परफेक्ट मील ले लिया है। तो इस तरीके से बनाइए, आप भी खाइए, एंजॉय करिए। मिलते हैं एक और Recipe के साथ। Till then take care and bye.